नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो आज हम डिस्कस करेंगे Infosys का कि क्वार्टर थ्रू और क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के बाद के जो शेयर के ड्रॉप में है वो क्या सिमिलरिटी है, ऐसा पहले भी हुआ है कि नहीं हुआ है, सेम प्रोसीजर हुआ था। तो आज देखते हैं कि दोनों केसेस में क्या हो रहा है। तो तेरह अक्टूबर को जो प्राइस था जो Infosys के शेयर का वो ग्यारह सौ अट्ठावन रुपये था, जो कि क्यू टू का जो रिजल्ट था उससे एक दिन पहले का डेट है। तो उस दिन जो प्राइस था वो ग्यारह सौ अट्ठावन रुपये था Infosys का। और तेरह जनवरी जो कि चौदह जनवरी को रिजल्ट आना था उससे एक दिन पहले का जो प्राइस है वो है तेरह सौ सतासी रुपये था। तो दोनों डेट्स पे प्राइस ये है। अब मैं आपको चार्ट में दिखा देता हूँ कि सेम प्राइस, मतलब जो मैंने वहां पे आपको बताया वो सेम प्राइस आपको चार्ट में दिखा देता हूँ कि सेम प्राइस तेरह सौ तैंतालीस और वही तेरह अक्टूबर और तेरह जनवरी का प्राइस ये आप चार्ट में देख पा रहे हैं। फिर हम आते हैं एक दिन बाद का रिजल्ट के। रिजल्ट के एक दिन बाद जो प्राइस था क्वार्टर टू के वो है ग्यारह सौ आठ रुपये, मतलब जो प्राइस है उससे करीबन करीबन आपका कितना हो गया, पचास रुपये कम हो गया जो प्राइस था, जो हाईएस्ट प्राइस था क्वार्टर टू के रिजल्ट के बाद उसके। फिर पंद्रह जनवरी का देख लेते हैं जो कि क्वार्टर थ्री के एक दिन बाद का है, वो है तेरह सौ तिरतालीस रुपये, जो कि हाईएस्ट पॉइंट आपका तेरह सौ सतासी के अराउंड गया है उस दिन पे तेरह के तेरह जनवरी को। तो जो प्राइस में डिफरेंस है वो आ गया है करीबन करीबन चौवालीस रुपये का। तो दोनों केसेस में आप देख सकते हैं डाउनवर्ड मूवमेंट है, सेम सेम ग्राफ चल रहा है दोनों केसेस में, कोई भी डिफरेंस नहीं है। अगर आप देखेंगे तो ग्राफ में आपको मैं आपको चार्ट में दिखा देता हूँ, जो मंथली चार्ट्स होते हैं आपके, तो मैंने सिक्स मंथ का चार्ट लिया हुआ है, उसमें देख सकते हैं आप सेम आपका डाउनवर्ड मूवमेंट जो उसमें हुआ था वही इसमें हुआ है, दोनों केसेस में सेम ही है। जैसे वहाँ प्राइस कम हुआ था वैसे यहाँ प्राइस कम हुआ, दोनों केसेस में सेम चलता आ रहा है जो चार्ट है। अब ये देखिए उसके बाद क्या हुआ, प्राइसेस बढ़े हैं, आपको ग्यारह सौ पचास रुपये था, आप तेरह सौ पचास अस्सी तक भी पहुंच गया था, दो सौ रुपये ज़्यादा बढ़ चुके हैं तीन महीने के अंदर अंदर आपके। पर हाँ, कुछ दिन तक प्राइस कम जा सकता है, आप ये मान के चलिए, ये नहीं है कि प्राइस कम नहीं जाएगा। अगर आप उस लो पे बेच देते तो आपको कितना दो सौ अस्सी रुपये का नुकसान होता है, डायरेक्ट डायरेक्ट दो सौ चालीस दो सौ अस्सी रुपये का। अगर आपने उस लो पे नहीं बेचा, नीचे जब जा रहा था कुछ दिन तक, तो आपने वो पैसे बचाए रखे और उस पैसे को आप दोबारा भी इन्वेस्ट करते, जो कोई उसको टैक्स भी भरना पड़ता अगर विद इन ईयर आप बेचते तो। अब आपने ना बेचे फिर भी प्राइस बढ़ा, आपका डबल बेनिफिट हुआ है। आप मोर देन ए ईयर रख रहे हो तो टैक्स भी नहीं लगेगा आपको एक लाख रुपए तक का, तो दो दो बेनिफिट कमा रहे हो आप। तो कंक्लूजन में ये कह रहा सकता हूं मैं आपको कि श्योरली ये सब सोलह सौ रीच करेगा ईयर एंड तक। तो ये चिंता मत करिएगा कि ये प्राइस क्यों कम हो रहे हैं, चिंता करने की कोई बात है ही नहीं। जब सारी डील्स अच्छी हैं, सब रिजल्ट अच्छे हैं, तो कोई भी रीजन नहीं है इसका। जो बिहेवियर है इसका वो सेम ही है क्वार्टर थ्री के टाइम में, क्वार्टर टू के टाइम में। और देखिए आप डिफरेंस भी दो सौ रुपये का है, दो एक क्वार्टर में ही इसने दो सौ रुपये इंक्रीमेंट कर लिया अपनी जो है प्राइस को। तो आप अगर ऐसा बेच के निकलेंगे ना, किसी भी शेयर को बेच के निकलेंगे, तो बाद में आप पछताएंगे कि मैंने उस टाइम पे इस शेयर को क्यों नहीं रखा था। तो दो साल तक तो एटलीस्ट रखिए किसी शेयर को। और मैं तो कहूंगा कि एक तरह से पेंशन प्लान बना के चलिए कि पाँच से दस साल तो हम रखेंगे, एफडी भी तो करते हैं ना पाँच साल की टैक्स सेविंग, तो उस तौर पे देख के रखिए आप किसी भी चीज को। ऐसे मत सोचिए कि आज खरीदा कल बेच दिया, वो तो फिर आप टैक्सेस भरते रह जाएंगे, आपको आईटीआर में लिखना पड़े, बहुत पंगे हैं। Long term investor is the best investment, short term में ज्यादा ना सोचिए। तो गाइज अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें, और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच।